हेलो गाइस, आप देख सकते हैं मेरी बाइक की हेडलाइट को, इसका कलर कैसे एकदम फेड हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा इस पर स्क्रैचेस पड़ चुके हैं। तो बेसिकली आज हम इसको क्लियर लिक्कर कलर से Repaint करने वाले हैं, इसको बिना खोले। और आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं और इसकी हेडलाइट की भी कंडीशन आप देख सकते हैं कि हेडलाइट भी ब्लर हो चुकी है। इसके कारण हमें सही से रिफ्लेक्शन नहीं मिल पाता है लाइट में। तो दोस्तों जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो दोस्तों हमें पेंट करने से पहले एक सैंड पेपर लेना है छह सौ नंबर का, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। सो हमें सबसे पहले अपनी हेडलाइट के ऊपर पानी लगाना है और पानी लगाते लगाते इसको सैंड पेपर से सैंडिंग करनी है। दोस्तों याद रखिएगा कि ज़्यादा आपको फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसको हल्के हल्के हाथों आपको सैंड करना है। अगर आप इसको ज़्यादा तेज़ से सैंड कर देंगे तो डीप स्क्रैचेस आ जाएंगे। दोस्तों ये सैंडिंग इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हेडलाइट पर काफ़ी डस्ट पार्टिकल्स लगे रहते हैं और हेडलाइट का सरफेस भी स्मूथ करना ज़रूरी होता है ताकि हमारा क्लियर स्प्रे इस पर अच्छी तरह चढ़ जाए। सो गाइस, हमारी हेडलाइट एकदम रेडी हो चुकी है पेंट करने के लिए। आप लोग देख सकते हैं मैंने सैंडिंग कर ली है और इसका पानी भी एकदम सूख चुका है। तो हम इन दोनों पर स्प्रे करने वाले हैं। सो दोस्तों ये कॉस्मोस कंपनी का क्लियर spray paint है जो कि मैंने अमेज़न से परचेस किया है। इसकी एम आर पी दो सौ पच्चीस रुपये है, लेकिन ये मुझे दो सौ रुपये के करीब मिला है। अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से जाके इसको परचेस कर सकते हैं। दोस्तों यूज़ करने से पहले हमें दो से तीन मिनट इसको शेक करना है और आठ से दस इंच की दूरी से हमें इसको स्प्रे करना है। सो दोस्तों ये वीडियो मैं दूसरे दिन शूट कर रहा हूँ। कलर को सूखने के लिए दो तीन घंटे लगते हैं, लेकिन अच्छी तरह सेट होने के लिए मैंने रात भर के लिए छोड़ दी थी। और ये दूसरे दिन की वीडियो आपके सामने है। आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारी हेडलाइट बिल्कुल न्यू हो चुकी है। ये हमारे हल्की फुल्की स्क्रैच, जो ज़्यादा डीप स्क्रैच हैं वो तो नहीं गए हैं, लेकिन हमारी हेडलाइट बिल्कुल न्यू हो चुकी है। और आप इस हेडलाइट को भी देख सकते हैं, इसका ब्लरीनेस भी सारा चला गया है। और ये फ्रंट का मडगार्ड भी मैंने आधा पेंट किया हुआ है, लाइव प्रूफ के लिए आधा पेंट नहीं किया था।
देखने के लिए। ये हमारा बिना पेंट का है और उस तरफ वाला पेंट का है। सो आप लोग देख सकते हैं दोनों में कितना डिफरेंस है। उम्मीद है मेरी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।